सनातन धर्म की शुरुआत वेदों से हुई है, अर्थात वेदों को ही सनातन धर्म का आधार माना गया है। प्राचीन वेद हिंदू धर्म में सबसे पवित्र धर्म ग्रंथों में से एक है तथा यह सब संस्कृत भाषा के विद धातु से बना है। विद्वानों के अनुसार वेदों में लिखे गए मंत्रों को भगवान ने प्राचीन ऋषियों को सुनाया था और प्राचीन ऋषियों ने इन मंत्रों को वेदों में उतारकर प्राचीन वेदों की रचना की, इसलिए इन वेदों को भगवान की कही श्रुति भी कहा जाता है। आज मैं आपको इन वेदों में सबसे प्राचीन कहे जाने वाले rigveda से जुड़े कुछ दिलचस्प तथ्यों की जानकारी बताऊंगा। rigveda की उत्पत्ति प्राचीन वैदिक काल में हुई है और rigveda ही प्राचीन चार वेदों में सबसे पहले लिखा गया था। rigveda को दुनिया के सभी इतिहासकार हिंदू हिंदी यूरोपीय भाषा परिवार की सबसे पहली रचना मानते हैं। rigveda को संस्कृत में लिखा गया था तथा संस्कृत को ही विश्व की प्राचीनतम भाषी शैली का दर्जा प्राप्त है। इसमें दस मंडल, आठ अष्टक, एक हज़ार अट्ठाईस सूतक और दस हज़ार चार सौ बासठ मंत्र है। इसमें सबसे अधिक सूतक ढाई सौ सर्वाधिक प्रतापी देवता इंद्र को तथा दो सौ श्लोक अग्नि को समर्पित है। rigveda में कुल तैंतीस देवी देवताओं का वर्णन किया गया है। इसमें लगभग 25 नदियों का वर्णन मिलता है, जिसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी सिंधु नदी को माना गया है तथा सर्वाधिक उल्लेख सिंधु नदी का ही मिलता है। rigveda में सबसे प्राचीनतम नदी सरस्वती को माना गया है। rigveda के नदी सूक्त में उल्लिखित अंतिम नदी गोमल है। इसमें गंगा एवं सरयू का एक बार तथा यमुना का दो बार उल्लेख हुआ है। यज्ञ के अवसर पर rigveda के मंत्रों को उच्चारण करने वाले ऋषियों को होत्र कहा जाता था। rigveda में ही प्राचीन गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है तथा यह सूर्य देवता को समर्पित है। rigveda के सातवें मंडल में वरुण देवता तथा नौवें मंडल में सोम देवता का उल्लेख मिलता है। rigveda में गो शब्द का प्रयोग एक सौ छिहत्तर बार किया गया है। प्राचीन महामृत्युंजय मंत्र भी rigveda की ही then है। rigveda के अनुसार इस मंत्र के जाप के साथ विधिवत व्रत तथा हवन करने से दीर्घायु प्राप्त होती है। rigveda संसार के उन सर्वप्रथम ग्रंथों में से एक है जिसकी किसी भी रूप में मान्यता आज तक समाज में बनी हुई है। rigveda में औषधि संबंधी ज्ञान भी मिलता है। rigveda के अनुसार कुल 125 औषधियों की जानकारी मिलती है जो 107 स्थानों पर पाई जाती थी। rigveda में जल चिकित्सा, वायु चिकित्सा, सूर्य चिकित्सा, हवन द्वारा चिकित्सा आदि की भी जानकारी मिलती है। rigveda में च्यवन ऋषि को पुनः युवा करने की कथा भी मिलती है। rigveda अर्थात ऐसा ज्ञान जो ऋचाओं से बद्ध होता है। तो ये थी दोस्तों rigveda से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।